बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। जी तो मैं आज हाज़िर हूँ आपके अपने चैनल Haram Fatima में आपके लिए बहुत अच्छी वीडियो लेके। आज की वीडियो में markaz के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन देनी है। सबसे पहले मैं आपको जो है एक दो पिक्चर्स और एक दो कमेंट जो हैं वो शो करवाती हूँ। ओके जी, ये वाला सबसे पहले कमेंट जो है ये मुझे आया है यूट्यूब पे। सब लोग गौर से देखें ज़रा। इन्होंने कहा है कि सिस्टर मैंने दो पार्सल मंगवाए एक जैसे, एक मिल गया, दूसरे के पैसे ले लिए, पार्सल नहीं मिला। ठीक हो गया। अभी जो दूसरा है वो आप चेक करें ज़रा। ओके जी, इस पिक्चर में आपको दो ड्रेस नज़र आ रहे हैं, एक ग्रीन और एक महरून वाला। ठीक है, एक रीसेलर ने अपने किसी कस्टमर को पार्सल भिजवाया है जिसमें था ग्रीन कलर का सूट। ठीक है, उसकी प्राइस थी पच्चीस सौ। कस्टमर को मिले दो जो थे पार्सल वो पच्चीस पच्चीस सौ के, मतलब एक ऊपर वाला सूट सेम था और एक नीचे वाला एक्स्ट्रा, मतलब वो कस्टमर ने मंगवाया भी नहीं था और वो सप्लाई इसने सॉरी ये जो इसका रीसेलर था उसने उसको ऑर्डर भी नहीं किया था, मतलब सप्लायर वालों ने ये खुद ही उनको भिजवा दिया पार्सल। ठीक है, अभी मेन बात करने का मकसद सिर्फ यही है कि कस्टमर ख़राब हो रहे हैं markaz के बहुत सारे। वो क्यों? जितने भी यहाँ पे रीसेलर हैं, जितने भी लोग काम कर रहे हैं, लड़के लड़कियाँ काम कर रहे हैं, उनका काम ख़राब हो रहा है। आपको शायद याद हो या ना याद हो, क्योंकि मैंने कुछ अर्सा पहले एक वीडियो बनाई थी, उस वीडियो का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर दे दूँगी, क्योंकि उसमें मैंने आपको क्लियरली बताया था मेरे साथ भी ये स्कैम हो चुका है। ठीक है, markaz वालों की तरफ से। अच्छा जी, अभी जो स्कैम ये कर रहे हैं वो ये कर रहे हैं कि अगर आप कस्टमर को अपने एक कस्टमर को पार्सल भिजवा रहे हो, उसका एड्रेस वगैरह आप markaz वालों को दे रहे हो, markaz वाले खुद से ही उसको पार्सल भिजवाई जा रहे हैं। ठीक है, मतलब कस्टमर ने ऑर्डर नहीं किया लेकिन उसको पार्सल जा रहा है। अब वो अगला बंदा परेशान, अब एक बंदी घर पे नहीं है या किसी बंदे ने घर पे पार्सल मंगवाया ही नहीं है, वो घर पे भी नहीं है, उसी के नाम पे पार्सल आ गया, घर वालों ने तो पार्सल रिसीव कर लेना है पेमेंट करके कि शायद इसका ज़रूरी पार्सल हो। ठीक हो गया, मतलब जो ऑर्डर हम नहीं लगा रहे वो ही ऑर्डर कस्टमर को मिल रहे हैं। ठीक है, उसके बाद दूसरा स्कैम ये हो रहा है कि अगर हम एक ही डीसी में चार सूट मंगवा रहे हैं, एक ही डीसी में एक ही सप्लायर से चार सूट मंगवा रहे हैं, तो उसमें हो इस तरह रहा है कि वहाँ पे एक या दो सूट जो है वो मिस कर रहे हैं। ठीक हो गया, समझ में आ रही है मेरी बात? मतलब जितने हम सूट मंगवा रहे हैं, कुछ सप्लायर हैं, मैं ये नहीं कह रही कि सब इस तरह करें, कुछ सप्लायर अच्छा जी वो कर इस तरह रहे हैं कि अगर हमने पांच मंगवाए हैं तो वहाँ पे वो चार भेज रहे हैं, एक नहीं भेज रहे। ठीक हो गया, उसकी पेमेंट उन्होंने जो आपको वहाँ पे डिस्क्रिप्शन में जो लिखी आ गई कि इतनी आपने देनी है, वो पेमेंट पार्सल वालों ने ले लेनी है, लेकिन उसके अंदर कम कम है सूट। ठीक है, मैंने आपको एक वीडियो में शेयर किया था कि मुझे एक पार्सल मिला है जिसमें मैंने दो या तीन सूट मंगवाए थे, लेकिन मुझे वन पीस लिखा हुआ ऊपर आ रहा था, तो मैंने उसको वापस कर दिया। जैसे ही मैंने उठाया पार्सल को, मैंने हाथ लगाया, फील किया, तो वो मुझे एक पीस लग रहा था, मैंने उसको वापस कर दिया। वापस कर दिया। उसके कुछ दिन बाद मुझे पता चला कि वाकई उसमें एक ही सूट था। ठीक है, और दूसरी बात, मेन बात जो भी मकसद है मेरी बात करने का वो ये है कि आप लोग जब भी अपने किसी कस्टमर का ऑर्डर लगाएँ, जितने भी रीसेलर हैं, जब भी अपने कस्टमर का ऑर्डर लगाएँ, कस्टमर को आइटम आईडी ज़रूर बताएँ कि इस आइटम आईडी के बिना आपने पार्सल नहीं लेना। ठीक हो गया? पेमेंट जो भी लिखी हो, जो कुछ भी हो, जो भी ट्रैकिंग आईडी हो, जो कुछ भी हो। अच्छा दूसरी बात, आपका नाम भी लिखा हुआ ऊपर जा रहा है कि आपकी तरफ से पार्सल जा रहा है, पिछला पार्सल भी आपकी तरफ से था, ये भी आपकी तरफ से, लेकिन इस तरह नहीं है, अगले बंदे को पता ही नहीं है और जो है वो कस्टमर के पास पार्सल जा रहे हैं। ठीक है, आपने जब भी अपने कस्टमर को पार्सल भिजवाना है, ऊपर आइटम आईडी ज़रूर मेंशन करके अपने कस्टमर को बताना है कि आपको जो पार्सल मिलेगा उस पर ये आइटम आईडी लिखी हुई तो आपने पार्सल रिसीव करना है, अदरवाइज़ आपने पार्सल रिसीव नहीं करना। ठीक हो गया। इसके बाद आप सब लोग मिलके एक कंप्लेन करें मरकज़ वालों को कि जब आप लोग हमारा पार्सल डन कर देते हैं, आपके जितने भी सप्लायर हैं, जहाँ पे हमें जो है ऑर्डर पैक और शिपड ये वो इस तरह लिखा हुआ आ रहा होता है आपके मरकज़ की प्रोफाइल में, वहाँ पे हमें एक पिक्चर भी शो हो जहाँ पे हमारा और जो ऑर्डर था हमारा, वो जो ऑर्डर से पहले पैकिंग और पैकिंग के बाद जो पार्सल है उसकी हमें दो पिक्चर्स भी वहाँ पे दी जाएं, ताकि कस्टमर को पता चल जाए कि हमारा पार्सल जो है ये इस तरह का है, ये चीज़ हमने ऑर्डर की थी, ये हमें मिल रही है। ठीक है, इसके अलावा बहुत जल्दी हाज़िर होंगी एक नई वीडियो लेके, एक न्यू इन्फॉर्मेशन लेके। अगर फिर भी किसी को मेरी इस बात की समझ ना आई हो, आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दें, अदरवाइज़ आप जो है व्हाट्सएप पे भी आ सकते हैं। तो इंशाल्लाह बहुत जल्दी हाज़िर होंगी एक नई वीडियो लेके, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और अपना रखिए बहुत सारा ख्याल और मरकज़ वालों से करें अपना एहतियात। अल्लाह हाफिज़।